Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं whoisdreamingaboutyou, कौन है जो आपको लेकर ड्रीम कर रहा है और क्यों कर रहा है ये भी देखेंगे। It's a collective energy, जितना रेजोनेट होगा उतना रखिएगा, बाकी को जाने दीजिएगा। जो लोग चैनल पे न्यू हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal readings के लिए आप लोग मेरे ईमेल पे या Instagram पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स मेंशन है, प्लीज़ चेक कर लें और मुझे Instagram पे भी ज़रूर फॉलो करिए। So let's start the reading. Stay positive, stay active and video को लाइक आपने ज़रूर करना है ताकि रीडिंग्स की एनर्जीज आपसे रिलेट कर पाएँ। सो लेट्स ही देखते हैं whoisdreamingaboutyou, कौन है जो आप लोगों को लेकर ड्रीम कर रहा है and what is dreaming about. ठीक है, कौन है जो आपको लेकर ड्रीम कर रहा है और क्या ड्रीम कर रहे हैं वो आपको लेकर। So let's see. First we have fate, detours, divine intervention. Definitely it's a fated divine intervention है यहाँ पे आप लोगों के दरमियान। <laughs> एंड मुझे लग रहा है कुछ लोगों की तरफ से ये पर्सन जो है किस्मत का वेट कर रहा है, उसको लग रहा है कि किस्मत कोई ना कोई मेन रोल प्ले कर रही है आपके और इनके दरमियान। We have rebirth and winter. या कुछ लोग आई थिंक, uh, यहाँ तो विंटर में आप लोग इनसे मिले थे, आपका विंटर में कोई ना कोई इनके साथ ब्रेकअप हुआ था, बट राइट नाउ ऐसे लग रहा है ये इंसान आपसे रिबर्थ करना चाहते हैं और रिबर्थ करने का ड्रीम कर रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि आपकी जो एक मिलना है वो फेटेड है। इसमें यूनिवर्स बहुत ज़्यादा मेन रोल प्ले कर रही है। We have self worth and expectations. Whoisdreamingaboutyou? We have past, lack, suffering and then we have thoughts and isolating. ये पर्सन आपके पास्ट से है, ठीक है। हो सकता है इस इंसान ने आ, आप लोगों की वर्थ को पहले नहीं समझा, ठीक है, बट राइट नाउ वो ड्रीम कर रहे हैं आप लोगों को कि आपके साथ रिबर्थ हो, बिकॉज उनको लगता है कि आप इस पर्सन से जो है कोई ना कोई डिवाइनली कनेक्शन है आप लोगों का, आप इस पर्सन के कोई ना कोई लाइक डेस्टाइन पार्टनर हो, किस्मत ने आपको मिलवाया है, तो डेफिनेटली तब से शायद इनकी लाइफ में काफ़ी कुछ चेंजिंग आई है, या फिर इस इंसान ने अपनी लाइफ में काफ़ी कुछ चीज़ें एक्सपीरियंस की हैं और आपको छोड़ने के बाद ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा अकेला खुद को फील कर रहे हैं। दैट्स वाई 24/7 आपके बारे में बहुत ज़्यादा हैविली सोचते रहते हैं, क्योंकि इनका ड्रीम है आपके साथ अब रिबर्थ करना और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि किसी तरह से आपके इस कनेक्शन में जो है वो आपसे मीटिंग हो जाए। इनका ड्रीम इस टाइम यही है कि ये पर्सन पास्ट का जो भी कुछ हुआ है उस वजह से ये बहुत ज़्यादा चीज़ों को इन्होंने सफ़र किया है। आपकी कमी को इस टाइम ये पर्सन बहुत ज़्यादा महसूस कर पा रहे हैं और इसी वजह से सोच रहे हैं कि, और उनका ड्रीम भी यही है, क्योंकि ड्रीम करते हैं ना जब आप सोच रहे हो खुली आंखों से, तो वो चाह रहे हैं कि आपके बिना जो ये अकेलापन है, अधूरापन है, उसको एक कमी जो है ना वो कोई पूरी नहीं कर पा रहा। दैट्स वाई वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि किसी तरह से आपके इस कनेक्शन का रिबर्थ हो जाए और किस्मत कुछ ऐसा कर दे कि आप दोनों मिल जाओ।
इस पर्सन का स्टार साइन जो है वो मुझे Aries, Leo, Sagittarius and Gemini, Libra, Aquarius की एनर्जी आ रही है। बट राइट नाउ ये बहुत ज़्यादा मुझे डिप्रेस्ड, बहुत ज़्यादा जो है ना सैड दिख रहे हैं, काफ़ी कुछ चीज़ों से गुजर रहे हैं। We have celebrate gifts and abundance. ये आपके साथ ड्रीम कर रहे हैं अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करने के बारे में। हो सकता है ये आपको कोई गिफ्ट दे सकते हैं आपको स्पेशल फील करवाने के लिए, क्योंकि वो चाह रहे हैं कि ग्रोथ हो आपके इस कनेक्शन में, आप दोबारा से मिल जाओ। जो इन्होंने वैल्यू आपकी पहले नहीं समझी थी, आपकी वर्थ नहीं समझी थी, अभी ये पर्सन को आपकी दूरी वो सब कुछ सिखा रही है। We have Venus and offer. ये आपको ऑफर करना चाहते हैं इस कनेक्शन को दोबारा से, आपको अपना लव ऑफर करना चाहता है बेसिकली ये पर्सन, या क्योंकि इनको लगता है कि ये इंसान की ज़िंदगी में आप एक बहुत ज़्यादा लकी पर्सन हो। They really wanna give you a rose, red rose, because Venus की एनर्जी है। Venus is all about love, luck, abundance. तो ये आपको अपना लव ऑफर करना चाहते हैं। इनका ड्रीम है आप, आपके साथ अपनी लाइफ को सेलिब्रेट करना, और ये आपको कोई गिफ्ट भी दे सकते हैं क्योंकि ड्रीम कर रहा है ना ये पर्सन आपके साथ रिबर्थ करना इस कनेक्शन का। पास्ट से निकल जा निकल जाना चाहते हैं ये, पास्ट से ओवरकम कर देना जाना चाहते हैं ये पर्सन, क्योंकि इनकी तन्हाई जो है ना इनको नहीं सुकून लेने दे रही। वी हैव डिसीजंस, इनको डिसीजन लेना है गाइस। ये पर्सन इस टाइम ड्रीम कर रहे हैं कि इनको कोई ना कोई डिसीजन तो लेना पड़ेगा अगर ये चाहते हैं कि इनकी लाइफ में हैप्पीनेस आए, इनकी लाइफ में खुशियाँ आए, इनकी लाइफ में जो है वो लव आए, तो इनको कोई ना कोई डिसीजन यहाँ पे लेना ही पड़ेगा। अगर ये क्रॉस रोड पे खड़े हैं तो इनको कोई ना कोई एक चीज़ चूज़ करनी ही पड़ेगी, अदरवाइज़ ये बस सोचते ही रह जाएंगे। And we have detachment and cold, but इनको लगता है कि जैसे आप लोग इस टाइम टोटली इनको लेकर डिटैच्ड हो, टोटली कोल्ड आपकी तरफ से इनको चीज़ें दिख रही हैं कि लाइक एक केयरलेस एटीट्यूड है, आप बिल्कुल भी नहीं इनको चाहते। दैट्स वाई इनके लिए डिसीजन लेना जो है वो डिफ़िकल्ट हो रहा है। लेना चाहते हैं, उनका ड्रीम है। We have growth and summer. मुझे लगता है समर में ये पर्सन कोई ना कोई आपकी तरफ एक्शन लेंगे और आपका अपना ड्रीम जो है ना आपके साथ रिबर्थ का वो पूरा करेंगे। और ग्रोथ मुझे दिख रहा है समर में आपके इस कनेक्शन में आएगी। और ऑब्वियसली समर आने वाला है, with in with in a month आ जाएगा। Yes, because it's a March and April में आ जाएगा होपफुली। तो तब मुझे लग रहा है ये इंसान जो डेफिनेटली आपकी तरफ कोई ना कोई मूव लेगा और तब तक कोई ना कोई डिसीजन कर लेंगे कि ये जो भी ड्रीम कर रहे हैं उन्होंने इसको किस तरह से पूरा करना है और किस तरह से आपकी तरफ ऑफर लेकर आनी है। Now let's see from the tarot who is dreaming about you and what are they dreaming. So we have six of pentacles. Yes, ये इंसान बैलेंस करना चाहता है and there is a lot of present. आपको प्रेजेंट देना चाहते हैं, आपको गिफ्ट देना चाहते हैं, आपको स्पेशल फील करवाने के लिए। ये पर्सन आपको definitely equal giving and receiving का कनेक्शन बनाने का ड्रीम कर रहे हैं आपके साथ। और आपको ग्रेटिट्यूड ये यूनिवर्स को भी शो करना चाहते हैं और आपको भी ग्रेटिट्यूड शो करना चाहते हैं कि आप जैसा इंसान इनकी लाइफ में आया है और इनकी लाइफ में खुशियाँ आ गई हैं।
नंबर सिक्स इंपॉर्टेंट हो सकता है, टॉरस विर्गो कैप्रिकॉर्न आपका या इनका स्टार साइन हो सकता है। We have nine of sword. काफ़ी ज़्यादा टेंशन में दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा ओवर स्ट्रेस्ड है इस पर्सन को, टेंशन बहुत ज़्यादा, एनजाइटी बहुत ज़्यादा हो रही है कि ये किस तरह से अपने इस ड्रीम को पूरा करेंगे और आपके साथ दोबारा से चीज़ों को एक बैलेंस में किस तरह से लेकर आएंगे। ऑफ़र करने का आपको टेंशन है, लग रहा है जैसे कि इंसान ना रात को भी सोते नहीं हैं, लेट नाइट तक जो है थिंक करते रहते हैं आपको लेकर। वी हैव टेम्परेंस, पेशेंस रखा हुआ है इस पर्सन ने बहुत ज़्यादा, क्योंकि बैलेंस इनको लगता है आपके साथ इनकी लाइफ में आ सकता है, लेकिन ये पेशेंटली वेट कर रहे हैं कि ये बैलेंस जो ये इनके ड्रीम है आपके साथ हारमोनी बनाना, बैलेंस करना अपनी लाइफ को, ये होगा कैसे। तो जितना ज़्यादा इनको पेशेंटली वेट करना पड़ रहा है उतना ज़्यादा इस पर्सन का जो स्ट्रेस है, टेंशन है, वो बढ़ती जा रही है। It's a Sagittarius energy and Gemini Libra Aquarius energy. Number six, number fourteen, number five and number nine भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। And we have four of cups. बहुत ज़्यादा डिप्रेस, बहुत ज़्यादा सैड है ये, क्योंकि मुझे लगता है ऑलरेडी ये पर्सन ने अपॉर्चुनिटी मिस की है, बिकॉज ऑलरेडी इस इंसान ने आपकी अपॉर्चुनिटी या तो मिस की है या फिर ऑलरेडी आपको रिजेक्ट कर दिया, जिसकी वजह से इनको रिग्रेट बहुत ज़्यादा है और इस रिग्रेट को, ये जो गिल्ट है इस रिग्रेट का, ये इससे निकलना चाहते हैं। दैट्स वाई ड्रीम कर रहे हैं आपके साथ चीज़ों को बैलेंस आउट करने का, इक्वल गिव एंड टेक करने का। पास्ट में हो सकता है वन साइडेड कनेक्शन था, इस पर्सन ने अपना इनपुट नहीं डाला, आप ही इस पर्सन को लाइक uh, दिए जा रहे थे और ये पर्सन लेता जा रहा था, लेता जा रहा था आपसे, बट राइट नाउ ऐसे दिख रहा है ये ड्रीम कर रहे हैं कि आप दोनों एक दूसरे के अंदर म्यूचुअली जो है इक्वल गिविंग एंड रिसीविंग रखो। तो फोर नंबर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है मुझे, काफ़ी सैड है, काफ़ी अनहैप्पी है ये, टेंशन बहुत ज़्यादा दिख रही है मुझे इस पर्सन के ऊपर। We have two of cups. Definitely ये आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे रीयूनियन करना चाहते हैं। They really want Reconciliation with you. इनके फेस पे स्माइल आ सकती है आप लोगों के साथ। इनको लगता है कि आपका एक ऐसा कनेक्शन है जो कि ये दिल से कनेक्शन आपके साथ फील कर रहे हैं और इनका ड्रीम है आपके साथ पार्टनरशिप करना, आपके साथ एक स्टेबल कनेक्शन में आना। आपके साथ कुछ लोग हो सकता है यहाँ पे मैरिज भी करना चाहते हैं इवनली आपके साथ। उनको लगता है बिकॉज आप दोनों एक दूसरे से अच्छे से कंपेटेबल हो, आप काफ़ी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग हो, आप काफ़ी ज़्यादा एक लविंग पर्सन हो, काफ़ी रोमांटिक हो, तो आपका लव लेना चाहते हैं ये बेसिकली। ये आपके साथ लाइक यूनियन में आना चाहते हैं। They really want date you, क्योंकि ऑलरेडी इस इंसान ने आपका लव को जो है रिजेक्ट कर दिया हुआ है, या फिर आपके लव को उस तरह से समझा नहीं। आप अच्छी खासी इनको अपॉर्चुनिटी दे रहे थे, ठीक है, आप दोनों एक अच्छे से रिलेशनशिप में आने की, एक अच्छे कनेक्शन में आने की, लेकिन इन्होंने शायद लगता है उस चीज़ को बहुत ज़्यादा लाइक आप कह लो कि फॉर ग्रांटेड लिया है, बट अभी उनको समझ आ रहा है कि ये बिल्कुल अच्छा नहीं किया इन्होंने। नंबर टू इंपॉर्टेंट हो सकता है, twenty four, twenty five, twenty nine इनकी आपकी एज हो सकती है, डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, ये लाइफ पाथ नंबर भी हो सकता है two six nine four five आपका या इनका।
कैंसर पाइसिस स्कॉर्पियो एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप लोग एक दूसरे के साथ लविंग कनेक्शन में थे, आपने डेट भी किया है एक दूसरे के साथ, लेकिन उसके बाद मुझे लग रहा है इस इंसान ने आपको रिजेक्ट कर दिया या फिर किसी तरह से इन्होंने आपको लाइक छुड़वा लिया अपने आप को या अपना पीछा छुड़वा लिया कह लो, या फिर किसी तरह से आपसे दूर हो गए। लेकिन अभी इनको हो रहा है कि इन्होंने गलत किया है आप लोगों के साथ कनेक्शन ख़त्म करके। और जब से कनेक्शन ख़त्म किया है तब से ये इंसान आपके बारे में सोचते रहते हैं और काफ़ी डिप्रेस्ड होते रहते हैं। दैट्स वाई ड्रीम कर रहे हैं आपके साथ दोबारा से Reconciliation करना। यस, क्योंकि इनकी लाइफ में कोई लव नहीं इनको मिल, मतलब लव मिल नहीं रहा या लव है ही नहीं है, क्योंकि ये एक फेटेड कनेक्शन है, एक फेटेड आप लोगों की मीटिंग है यूनिवर्स की साइड से, दैट्स वाई ये सब कुछ है। एंड वी हैव डेथ, ये आपके साथ ख़त्म तो सब कुछ कर चुके हैं, लेकिन अभी ड्रीम कर रहे हैं दोबारा से इस कनेक्शन की न्यू बिगनिंग करना, न्यू बर्थ करना, because it's a skull energy, it's a totally ending, it's a dead end. ये पर्सन इस टाइम टोटली डेड खुद को फील कर रहे हैं। एंड मुझे लग रहा है ये इस इंसान आपको ड्रीम तो कर रहा है, लेकिन साथ साथ इनकी कुछ ना कुछ लाइफ में ऐसे लेसन्स मिल रहे हैं, ऐसा कुछ ना कुछ इनको स्पिरिचुअली जो है वो ट्रांसफॉर्म किया जा रहा है कि ये काफ़ी कुछ चीज़ें लर्न कर रहे हैं। और जब से मुझे लगता है आप भी इनसे मिले हो ना, आपने भी बहुत कुछ सीखा है अपनी लाइफ में, क्योंकि यहाँ पर डिवाइनली रोल है। तो ये एक्शन लेना चाहते हैं अपनी लाइफ की, एक न्यू बर्थ करना चाहते हैं आप लोगों के साथ। They really want to start a new fresh beginning with you. ये ड्रीम कर रहे हैं इस चीज़ को और ये मीटिंग करना चाहते हैं आप लोगों के साथ, बिकॉज उनको लगता है आप इनके सोलमेट हो, दैट्स वाई। जो भी ब्लॉकेजेस हैं आपके दरमियान ये ख़त्म कर देना चाहते हैं उनको, और ये अब आपके लिए डिफेंड करेंगे हर चीज़ को। बट मुझे लगता है <laughs> डेफिनेटली इस इंसान को पता है कि आपने इनको, आपने भी ब्लॉक रखा हुआ है। अगर ब्लॉक नहीं भी हो तो आपने इतनी ज़्यादा हेल्थी एंड स्ट्रॉन्ग बाउंड्रीज बनाई हुई हैं कि इस इंसान को आपको अप्रोच करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। दैट्स वाई भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस एंड बहुत ज़्यादा टेंशन एंड एनजाइटी दिख रही है, क्योंकि आप अपने लिए अब आप स्टैंड अप करना सीख गए हो, अब आप अपने लिए डिफेंड होना करना सीख गए हो, आपने अपने लिए खड़ा होना सीख लिया है, अपने हक के लिए बोलना सीख लिया है। अब आप किसी भी इंसान को अपने से फ़ायदा उठाने नहीं देने वाले। With the seven of wands, yes, with the Hierophant, definitely. But ये जो भी कोई ब्लॉकेजेस हैं उनको रिजॉल्व करना चाहते हैं, इनका ड्रीम है और आपके साथ हाई लेवल ऑफ कमिटमेंट में जाना चाहता है ये person. Definitely they really want to marry with you with the Hierophant. इनको लगता है आपके दोनों के दरमियान एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है। With the seven of wands ये स्टैंड अप करेंगे, आपके दरमियान जो ब्लॉकेजेस हैं उसको बहुत ही सेंसिबिलिटी के साथ रिजॉल्व करेंगे और आपके साथ finally high level of commitment में आएंगे। और कुछ लोग तो मुझे with the two of cups and with the Hierophant and with the fated मुझे लग रहा है आपसे मैरिज भी करेंगे, क्योंकि इनका ड्रीम है आपके साथ मैरिज करना। We have ten of pentacles, definitely it's a family. इस पर्सन का ख्वाब है, इस पर्सन का ड्रीम है आपके साथ फैमिली बनाना, आपके साथ शादी करना, और बहुत ही ट्रेडिशनल वे में कस्टम्स को फॉलो करते हुए, अपने फैमिली बैकग्राउंड को, ट्रेडिशंस को फॉलो करते हुए ये आपसे शादी करेंगे। और बहुत ज़्यादा अबंडेंस दिख रही है मुझे।
यस, बिकॉज मुझे लग रहा है ये इंसान खुद भी वैसे भी फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा सेटल है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है अपनी लाइफ में। नंबर टेन, नंबर फाइव काफ़ी इंपॉर्टेंट है, number seven, number thirteen and four, double four number काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Obviously four is the number of stability. And number one भी काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है मुझे। ट्वेंटी प्लस या फोर्टी प्लस भी कुछ लोगों की एज हो सकती है, बट अदरवाइज़ मुझे ट्वेंटी प्लस या थर्टी प्लस की एनर्जी आ रही है। टोरस एनर्जी है, Taurus Virgo Capricorn is very strong, Aries Leo Sagittarius भी यहाँ पे है, ठीक है। So this is your reading, I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने फीडबैक ज़रूर देना। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में, till then take care, bye.